अब बात Madhya Pradesh की करते हैं, जहां पर मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ने आदिवासी युवक दशमत को आज अपने घर बुलाया, पांव धोए, तिलक लगाया, सम्मान किया और माफी मांगी। माफी इसीलिए क्योंकि बीजेपी से जुड़े एक व्यक्ति ने जिस तरह का अपमान किया था, जिस तरीके से उस पर पेशाब किया था, उसके बाद से हर कोई सकते में था, हर कोई उस दर्द को महसूस कर रहा था। कुछ लोग इसे मुख्यमंत्री की संवेदनशीलता बता रहे हैं, तो चुनावी समय में इस तरह के कदम को कई लोग कैमरे पर किया हुआ ड्रामा भी कह रहे हैं।
बीजेपी विधायक का जनप्रतिनिधि आदिवासी युवक दशमत रावत पर चुनावी राज्य Madhya Pradesh के सीधी में पेशाब कर देता है। आदिवासी समुदाय की महिलाएं घर पहुंचे बीजेपी विधायक केदारनाथ शुक्ला को चप्पलें दिखाती और मुख्यमंत्री आदिवासी युवक के साथ हुई घिनौनी घटना के बाद दुखी होकर दशमत को अपने आवास पर बुलाते हैं। सब कुछ कैमरे पर होता है। आदिवासी युवक दशमत रावत का हाथ पकड़कर अपने आवास में मुख्यमंत्री भीतर लाते हैं। देश में मंदिरों को बनवाने और समाज सेवा के लिए पहचान रखने वाली अहिल्याबाई होलकर की प्रतिमा के सामने लगी दो कुर्सी में से एक पर बैठाया। सामने रखी चौकी अपने बैठने के लिए मुख्यमंत्री ने खींची। बैठने से पहले अपने जूते पहले Shivraj Singh Chouhan ने उतारे, फिर आदिवासी युवक दशमत रावत के पैरों के सामने चौकी खींची। सामने से अधिकारी थाल लेकर आए। दशमत रावत पैर आगे बढ़ाने में हिचकिचाने लगे, हाथ जोड़ने लगे। मुख्यमंत्री ने कंधे पर हाथ रखकर कहा, दशमत भाई, आज आपको मेरे लिए चरण अपने आगे करने हैं। चुनावी राज्य Madhya Pradesh में फिर जो कुछ हुआ वो आज, कल और वर्षों तक हमेशा याद रखा जाएगा। आदिवासी दशमत रावत ने पैरों की चप्पल उतारी, पैंट की मोहरी को ऊपर किया, फिर अधिकारी से हाथ में पानी का जग लेकर पीतल की थाली में Madhya Pradesh के सीधी के आदिवासी युवक दशमत रावत का पैर आगे करके मुख्यमंत्री ने चरण धोने शुरू किए। पहले दाहिना पैर धुला, फिर थाली में अपने हाथ से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह उस आदिवासी युवक के बाएं पैर को पखारना शुरू करते हैं, जिसके सम्मान, स्वाभिमान सबको धूल धूसरित करने वाला वीडियो दो दिन पहले वायरल हुआ। इसीलिए दोनों पैर दशमत रावत के धोने के बाद माथे पर उस जल को लगा लिया जिससे पैर धोए। पैर धोने के बाद फिर एक थाली आई। Shivraj Singh Chouhan ने अब रोली दशमत रावत के माथे पर लगाई, अक्षत लगाया, फिर माला पहनाई, शॉल ओढ़ाकर सम्मान किया। श्रीफल यानी नारियल देकर बताया कि वो दशमत रावत को ईश्वर की तरह पूज रहे हैं।
फिर हर इंसान में भगवान मानने के बाद थोड़ी देर बाद कहने वाले मुख्यमंत्री ने आदिवासी युवक के हाथों में गणेश जी की प्रतिमा दी, फिर वस्त्र भेंट किए अपने हाथ से, फिर आखिर में मिठाई खिलाई और फिर पूछा राशन मिलता है कि नहीं, घर कैसे चलता है, क्या करते हो। इसके बाद किसी मुख्यमंत्री को किसी आम आदमी से अपने आवास पर बुलाकर माफी मंगवाने का ये दृश्य देखना है आपको, जो शायद कभी किसी सीएम आवास में नहीं दिखा होगा।
मुझे बहुत दुख हुआ वो घटना देख के, कि मैं माफी चाहता हूं इसलिए क्योंकि मेरी ड्यूटी है, मेरे लिए तो जनता ही भगवान जैसी है, गरीब भगवान जैसे।
इसके बाद बीजेपी नेता की बदबूदार सोच की धार से जिनका सम्मान और स्वाभिमान तक मार दिया गया, उन्हें गुलाब की पंखुड़ियों की खुशबू से सजी टेबल पर नाश्ते के लिए मुख्यमंत्री बैठाते हैं।
तो कर लेते हैं।
कैमरा चालू रहता है। फिर एक वीडियो सामने आता है जिसमें आदिवासी दशमत को सुदामा बताते हुए अपने हिसाब से बातों को एडिट करके वीडियो प्रचारित होता है।
पूरा बन गया कि नहीं बना पूरा?
सर छत पूरा डलवा लिए हैं, एक बल्ले तो दीवार बाकी है।
दीवार बाकी तो उसको कर लेते हैं, फिर घर अच्छे से बनवा लेते हैं। बाकी और कोई बात हो तो मुझे बताओ।
नहीं सर, और कोई बात
मुझसे नाराज तो नहीं हो?
नहीं।
पक्का? इस घटना ने मुझे बहुत दुखी किया, इसलिए तुम मेरे लिए तो सुदामा हो, तो अपन दोस्त बन गए है ना। मैं संपर्क में रहूंगा, मिलते रहेंगे।
अब इस पूरे वीडियो को कोई एक जननेता की जनता तक की पहुंच बता रहा, कोई कैमरे पर रिकॉर्ड किया गया ड्रामा, कोई कहता है कि यह दुखी मुख्यमंत्री की आदिवासी युवक के साथ संवेदना का वीडियो है और कोई कहता है कि यह आदिवासी वोट बिखरने के डर में किया गया डैमेज कंट्रोल वाला शूट है। इसीलिए सियासत भी समझिए। दो हज़ार अठारह में Madhya Pradesh की सैंतालीस अनुसूचित जनजाति आरक्षित सीट में से बीजेपी सिर्फ सोलह सीट जीत पाई। आदिवासी बाहुल्य Madhya Pradesh की चौरासी सीट में से पिछली बार बीजेपी को पच्चीस सीट का नुकसान हुआ। अब ये चुनाव के चरणों में वोटिंग के बाद पता चलेगा कि अभी जो चरण धुले गए उनका चरण दर चरण चुनाव में कितना असर पड़ रहा है। रवीश पाल सिंह, भोपाल, aaj tak.